गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम class-8th में साइंस में लेसन नंबर 18 वायु तथा जल का प्रदूषण के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, तो हम स्टार्ट करते हैं। तो आप भी अपनी बुक साथ साथ में निकाल लीजिए। पहेली और बुझो यह जानकर फूले नहीं समा रहे थे कि आगरा का ताजमहल संसार के सात आश्चर्यों में से एक है, परंतु यह सुनकर वे दुखी भी थे कि सफ़ेद संगमरमर की इस इमारत की भव्यता को इसके चारों ओर के क्षेत्र के वायु प्रदूषण से क्या है, खतरा है। वह यह जानने के लिए उत्सुक थे कि वायु तथा जल प्रदूषण से निपटने के लिए क्या किया जा सकता है। हम सब जागरूक हैं कि हमारा पर्यावरण अब वैसा नहीं है जैसा वह पहले था। हमारे बड़े बूढ़े नीले आकाश तथा स्वच्छ जल एवं शुद्ध वायु के विषय में बातचीत करते हैं जो उनके समय में उपलब्ध थे। सन-, जनसंचार के साधन पर्यावरण की गुणवत्ता में निरंतर हो रही गिरावट के विषय में नियमित रूप से जानकारी देते रहते हैं। हम स्वयं अपने जीवन में वायु तथा जल की गुणवत्ता में हो रही गिरावट के दुष्प्रभाव का अनुभव करते हैं। उदाहरण के लिए श्वसन रोगों से पीड़ित व्यक्तियों की संख्या में निरंतर वृद्धि हो रही है। तो बच्चों, ये इस लेसन में स्टार्टिंग में इसने बोला कि जो ताजमहल है आगरा का, वो क्या हो रहा है अब धीरे धीरे उसकी इमारत की खूबसूरती क्या हो रही है, कम हो रही है। क्यों कम हो रही है? क्योंकि जो वायु, जो ना वायु प्रदूषण है, जल प्रदूषण है, इनके कारण हो रहा है। अब ये बोल रहा है कि वायु प्रदूषण और जल प्रदूषण से ने-, निपटने के क्या उपाय हो सकते हैं। ठीक है, तो अगर वायु प्रदूषण ज़्यादा है इसके कारण और भी हमारे पास चीज़ें आ रही है, जैसे है ना श्वसन रोगों से पीड़ित व्यक्तियों की संख्या में क्या हो रही है, निरंतर वृद्धि हो रही है। हम उस समय की कल्पना मात्र से ही भयभीत हो जाते हैं जब हमें स्वच्छ वायु तथा जल उपलब्ध नहीं होंगे। आपने अपनी पिछली कक्षा में वायु तथा जल के महत्व को समझ लिया है। इस अध्याय में हम अपने आसपास होने वाले हानिकारक परिवर्तनों तथा हमारे जीवन पर इनके प्रभावों के विषय में अध्ययन करेंगे। जो भी जल प्रदूषण है, वायु प्रदूषण, उसके बारे में हम इस लेसन में देखेंगे। तो बच्चों, आप यह जानते हैं कि वायु गैसों का मिश्रण है। आयतन के अनुसार इस मिश्रण का लगभग 78% नाइट्रोजन और लगभग 21% ऑक्सीजन है। हमारी जो वातावरण में जो गैसें हैं ना, उनके मिश्रण में गैसों का मिश्रण होता है वातावरण में, उनमें से जो 78% है वो तो कितनी है, नाइट्रोजन है, और जो 21% है वो क्या है, ऑक्सीजन है। कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन, मीथेन तथा जल वाष्प भी वायु में अल्प मात्रा में उपस्थित होती है। और भी बहुत सारी गैसें हैं जो वायु में अल्प मात्रा में उपस्थित होती है, जैसे कौन कौन सी, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, आर्गन हो गया, मीथेन हो गया तथा जलवायु भी, जल वाष्प भी वायु में अल्प मात्रा में क्या होती है, उपस्थित होती है। <clears throat> आपने धुआं उगलते ईंट के भट्टों के निकट से गुजरते समय अपनी नाक को ढका होगा। आपको भीड़ वाली सड़कों पर चलते समय खांसी आई होगी। अपने अनुभवों के आधार पर नीचे दिए गए स्थानों पर वायु की गुणवत्ता की तुलना कीजिए। उपवन तथा भीड़ वाली सड़क, आवासीय क्षेत्र तथा औद्योगिक क्षेत्र, दिन में विभिन्न समयों पर जैसे प्रातःकाल, दोपहर तथा संध्या काल में भीड़ वाला चौराहा, गांव तथा शहर। ठीक है, तो हमें मतलब ये देख रहे हैं कि भाई जहाँ पे जो भीड़ वाला इलाका है वहाँ पर हमें श्वास लेने में दिक्कत आती है। हम लोग क्या करते हैं, अपनी वहाँ पर अपनी नाक को बंद रखते हैं, जिससे क्या हो, हमें जो गंदी श्वास की जो जो गैसें हैं वो हमारे शरीर के अंदर ना जाएं। उपरोक्त क्रियाकलाप में आपका एक प्रेक्षण यह यह भी हो सकता है कि एक वायुमंडल में धुएं की मात्रा में अंतर क्या है। क्या आप जानते हैं कि यह धुआं कहाँ से आया? इस प्रकार के पदार्थों जैसे उद्योगों व स्वचालित वाहनों से निकले धुएं से धुएं के मिल जाने से भिन्न भिन्न स्थानों के वायुमंडल की प्रकृति एवं संगठन में बदलाव आ जाता है। जब वायु ऐसे अनचाहा पदार्थों के द्वारा संदूषित हो जाती है जो सजीव तथा निर्जीव दोनों के लिए हानिकारक है तो इसे वायु प्रदूषण कहते हैं। वायु प्रदूषण किसे कहते हैं कि भाई विभिन्न प्रकार के धुएं और विभिन्न प्रकार की गैसों के मिल मिल जाने से जो वायुमंडल होता है उसकी जो प्रकृति और संगठन में क्या आ जाता है, बदलाव हो जाता है। जब जब ऐसी अनचाही जो पदार्थ है ना वो क्या हो जाते हैं, वायु में आ जाते हैं, तो भाई वो क्या होते हैं, सजीव और निर्जीव के लिए क्या होते हैं, हानिकारक होते हैं और इसे क्या कहते हैं, वायु प्रदूषण कहते हैं। वायु प्रदूषण कैसे होता है? जो पदार्थ वायु को दूषित करते हैं उन्हें वायु प्रदूषक कहते हैं। कभी कभी यह प्रदूषक प्रकृति स्रोतों जैसे जलवायु का फटना, वनों में हो लगने वाली आग से उठा धुआं तथा धूल द्वारा आ जाता है अथवा धूल द्वारा आ सकते हैं। धूल द्वारा आ सकते हैं। मानवीय क्रियाकलाप के द्वारा भी वायु में प्रदूषक मिलते रहते हैं। इन प्रदूषकों का स्रोत फैक्ट्री, विद्युत संयंत्र, स्वचालित वाहन निर्वातक, जला हुआ लकड़ी तथा उपलों के जलने से निकला हुआ धुआं हो सकता है। कि मतलब ये जो है ना वायु प्रदूषण के अंदर जो पदार्थ संगठित होते हैं वो आते कहाँ से, वो कैसे आते हैं कि भाई जो ज्वालामुखी फटती है, वनों में जो आग लगती है, जो धूल होता है, धुआं होता है, उससे क्या आ सकते हैं, वो इसमें वायु में मिल जाते हैं। फैक्ट्रियों से जो धुआं निकलता है उससे भी क्या आके मिल जाते हैं। क्रियाकलाप आठ पॉइंट दो।
आपने समाचार पत्रों में पढ़ा होगा कि बच्चों में श्वसन समस्याएं प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। श्वसन समस्याओं से कितने बच्चे पीड़ित हैं, इसे बात इसे ज्ञात करने के लिए आप अपने मित्रों तथा आस पड़ोस के घरों का सर्वेक्षण कीजिए। बहुत सी श्वास समस्या वायु प्रदूषण के कारण होती है। आइए यह जानने का प्रयास करें कि प्रदूषित वायु में कौन से पदार्थ अथवा प्रदूषक उपस्थित होते हैं। क्या आपने कभी यह ध्यान दिया है कि हमारे शहरों में कितनी तेज़ी से वाहनों की संख्या बढ़ रही है? वाहन अधिक मात्रा में carbon dioxide, carbon carbon monoxide, carbon dioxide, nitrogen oxide तथा धुआं उत्पन्न करते हैं। पेट्रोल तथा डीजल जैसे ईंधनों के अपूर्ण दहन से कार्बन मोनोऑक्साइड उत्पन्न होती है। यह एक विषैली गैस है। यह रुधिर में ऑक्सीजन वाहक क्षमता को घटा दे, दे देती है। ठीक है, जो पेट्रोल होता है, डीजल होता है, वो जब ईंधन जलते हैं ना तो वो क्या होता है, उनका पूरा दहन नहीं हो पाता, पूरा दहन नहीं हो पाता तो कौन सी गैस उत्पन्न होती है, कार्बन मोनोऑक्साइड। और जो क्या होती है, विषैली गैस होती है। यह क्या करती है, रुधिर में ऑक्सीजन वाहक की क्षमता को क्या कर देती है, घटा देती है। पूजों को विशेषतः सर्दियों में वायुमंडल में दिखने वाले कोहरे जैसी मोटी परत याद है। यह धूम कोहरा होता है जो धुएं और कोहरे से बनता है। जो सर्दियों में जो है ना वायुमंडल में जो मोटी कोहरे की परत होती है वो क्या होता है, धूम कोहरा होता है। ये किससे बनता है, धुएं और कोहरे से बनता है। धुएं में नाइट्रोजन के ऑक्साइड उपस्थित हो सकते हैं जो अन्य वायु प्रदूषकों तथा कोहरे के संयोग से धूम कोहरा बनाते हैं। इसके कारण सांस लेने में कठिनाई वाले रोग जैसे दमा, खांसी तथा बच्चों में सांस के साथ हरहराहट उत्पन्न हो जाती है। इसमें क्या होता है कि जो धूम कोहरा होता है ना, इससे क्या होता है कि भाई सांस लेने में क्या होती है, कठिनाई होती है, दम में और खांसी जैसी समस्याएं हो जाती है। बहुत से उद्योग भी वायु प्रदूषण के लिए उत्तरदायी हैं। पेट्रोलियम परिष्करणशालाएं सल्फर डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जैसे गैसीय प्रदूषकों की प्रमुख स्रोत है। विद्युत संयंत्रों में कोयला जैसे ईंधन के दहन से सल्फर डाइऑक्साइड उत्पन्न होती है। विद्युत संयंत्र में जैसे कोयला जैसे ईंधन है ना, इनके दहन से कौन सी गैस उत्पन्न होती है, सल्फर डाइऑक्साइड उत्पन्न होती है। यह फेफड़ों की स्थायी रूप से क्षतिग्रस्त करने के साथ साथ श्वसन समस्याएं भी क्या करता है, उत्पन्न कर सकती है। आपने अध्याय पाँच में जीवाश्म ईंधन के जलने के विषय में पढ़ लिया है। अन्य प्रकार के प्रदूषक क्लोरोफ्लोरोकार्बन है जिनका उपयोग रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशन तथा एरोसोल फुहार में होता है। जो अन्य प्रकार के प्रदूषक भी है, जैसे अभी हमने देखा कोयले से सल्फर डाइऑक्साइड और पेट्रोलियम परिष्करण से नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, बहुत सारी, और जो डीजल और पेट्रोल है इनके अपूर्ण दहन से कार्बन मोनोऑक्साइड, और ऐसे ही अन्य प्रदूषक और कौन हो गए, क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गया जिसका उपयोग रेफ्रिजरेटर रेफ्रिजरेटर हो गया, एयर कंडीशन हो गया तथा एरोसोल फुहार में होता है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन के द्वारा वायुमंडल में वायुमंडल की ओजोन परत क्षतिग्रस्त हो रही है। जो ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन है ना, इसके कारण जो वायुमंडल में जो हमारे है ना पृथ्वी के चारों तरफ एक ओजोन की परत है वो क्या हो रही है, धीरे धीरे क्षतिग्रस्त हो रही है। तो उसके क्षतिग्रस्त होने का कारण क्या है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। याद कीजिए, ओजोन परत सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणों से हमें बचाती है। जो ओजोन परत है वो क्या करती है? सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणों से हमें क्या करती है? बचाती है। क्या आपने ओजोन छिद्र के बारे में सुना है? इसके बारे में जानने का प्रयास कीजिए। अच्छा है कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन के स्थान पर अब हम कम हानिकारक रसायनों का उपयोग होने लगा है। इन गैसों के अतिरिक्त डीजल तथा पेट्रोल के दहन से चलने वाले स्वचालित वाहनों द्वारा अत्यंत छोटे कण भी उत्पन्न होते हैं, ठीक है ना, जो अत्यधिक समय तक वायु में निलंबित रहते हैं। यह दृश्यता को घटा देते हैं और सांस लेने में ये शरीर के भीतर पहुंचकर रोग उत्पन्न करते हैं। यह कण इस्पात निर्माण तथा खनन जैसे औद्योगिक प्रक्रमों द्वारा भी उत्पन्न होते हैं। विद्युत संयंत्रों से निकलने वाली राख के अति सूक्ष्म कण भी वायुमंडल को प्रदूषित कर सकते हैं। अब देखो, हमने अभी देखे कि वायुमंडल को प्रदूषित करने वाले कौन कौन से हो गए, क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गया, और जो डीजल तथा पेट्रोल के जलने से जो है ना छोटे छोटे कण उत्पन्न होते हैं वो क्या रहते हैं, काफ़ी टाइम तक क्या रहते हैं, इसमें वायु में क्या रहते हैं, निलंबित रहते हैं, जिससे क्या हो जाती है, जो है ना दृश्यता होती है ना वो घट जाती है, ठीक है, और सांस लेने में क्या होती है, कठिनाई होती है, ठीक है। और ये है ना, ये इस्पात निर्माण और खनन जैसे औद्योगिक प्रक्रम द्वारा भी क्या होते हैं, उत्पन्न होते हैं। विद्युत संयंत्र से निकलने वाली राख के अति सूक्ष्म कण भी वायुमंडल को क्या करते हैं, प्रदूषित करते हैं। हमने अभी देखा कि भाई वायुमंडल कैसे प्रदूषित होता है। अब हम बात करते हैं विशिष्ट अध्ययन ताजमहल के बारे में, ठीक है। पिछले दो दशकों से अधिक समय से पर्यटकों को सर्वाधिक आकर्षित करने वाला भारत के आगरा शहर में स्थित ताजमहल चिंता का विषय बना हुआ है। विशेषज्ञ ने यह चेतावनी दी है कि वायु प्रदूषक इसके सफ़ेद संगमरमर को बदरंग कर रहे हैं। जो वायु प्रदूषण के कारण है ना, जो ये सफ़ेद संगमरमर है ना ताजमहल, वो क्या हो रहा है, बदरंग, मतलब अजीब हो रहा है, मतलब सफ़ेद नहीं रह रहा, सफ़ेद के अलावा कलर उसका क्या हो रहा है, खराब हो रहा है। अतः वायु प्रदूषण द्वारा केवल सजीव ही प्रभावित नहीं होते, किंतु भवन, स्मारक तथा प्रतिमाएं जैसी निर्जीव वस्तुएं भी क्या होती है, प्रभावित होती। ऐसा नहीं कि वायु प्रदूषण से खाली सजीव ही प्रभावित होते, इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें जो वायु प्रदूषण क्या होती है, प्रभावित होती है। आगरा तथा इसके चारों ओर स्थित रबड़ प्रक्रमण, स्वचालित वाहन, रसायन और विशेषकर मथुरा तेल परिष्करणी जैसे उद्योग सल्फर डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जैसे प्रदूषकों को उत्पन्न करने के लिए उत्तरदायी रहे हैं। जैसे ये गैसें वायुमंडल में उपस्थित जल वाष्प से अभिक्रिया करके सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल बनाती है। ये गैसें वायुमंडल में क्या करती है, जल वाष्प से अभिक्रिया करके जो ये गैसें निकले ना, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड या सल्फर डाइऑक्साइड, ये गैसें ना वायुमंडल में जो जल वाष्प होते हैं, मतलब जल की जो बूंदें होती है उनसे क्रिया करके क्या बनाती है, सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल बनाती है। यह वर्षा को अम्लीय बनाकर वर्षा के साथ पृथ्वी पर बरस जाते हैं। वर्षा को क्या करते हैं, अम्लीय बनाकर वर्षा के साथ क्या हो जाते हैं, पृथ्वी पर बरस जाते हैं। और इसे क्या कहते हैं, अम्ल वर्षा कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, अम्ल वर्षा कहते हैं, ठीक है। तो ये आगे हमारी अम्ल वर्षा, ठीक है।
अम्ल वर्षा के कारण स्मारक के संगमरमर का संक्षारण होता है। जो स्मारक का जो संगमरमर है ना, इसका क्या हो रहा है, संक्षारण हो रहा है। इस परिघटना को संगमरमर कैंसर भी कहते हैं। जो ये संगमरमर का जो है ना संक्षारण हो रहा है ना, इस परिघटना को क्या बोलते हैं, संगमरमर का कैंसर भी कहते हैं। मथुरा तेल परिष्करणी से उत्सर्जित काजल कण जैसे निलंबित कणों का संगमरमर को पीला करने में योगदान है। इसके अलावा जो मथुरा जो तेल जो परिष्करण है ना, इसमें जो काजल कण निकलते हैं ना, वो है ना निलंबित, जो वायु में जो निलंबित हो जाते हैं ना, वो भी क्या करते हैं, संगमरमर को पीला करते हैं। ताजमहल को सुरक्षित रखने के लिए सर्वोच्च न्यायालय ने बहुत से उपाय बचाए बताए। भाई ताजमहल को क्या रखना है, सुरक्षित रखना है, उसके लिए जो सर्वोच्च न्यायालय है, हाई कोर्ट है, उसने बहुत सारे उपाय सुझाए हैं माननीय न्यायालय द्वारा। ये देखो हमारा क्या हो गया, ताजमहल, ठीक है ना। अभी क्या पीला पड़ने लग गया, अम्लीय वर्षा होने लग गई, ठीक है। तो उद्योगों को संपीड़ित प्राकृतिक गैस तथा एलपीजी द्रवित पेट्रोलियम गैस जैसे स्वच्छ ईंधनों का उपयोग करने के आदेश दिए गए हैं। भाई ये ना ताजमहल पीला ना पड़े, इसकी जो खूबसूरती है वो कम ना हो, इसके बचाव के लिए सर्वोच्च न्यायालय ने बहुत सारे नियम निकाले। इसके अंतर्गत के भाई उद्योगों ने उद्योगों को सीएनजी और एलपीजी जैसे स्वच्छ ईंधनों का उपयोग करने के आदेश दिए गए। इसके अतिरिक्त ताज के क्षेत्र में मोटर वाहनों को शीशा रहित पेट्रोल का उपयोग करने के आदेश है। इसके अतिरिक्त जो ताज के जो आसपास, मतलब ताजमहल के जो आसपास का जो एरिया है ना, वहाँ पे जो मोटर वाहन बहते हैं ना, मतलब चलते हैं ना, उनको क्या, कौन से प्रकार के पेट्रोल का उपयोग करने के लिए कहा गया, शीशा रहित पेट्रोल का उपयोग करने को कहा गया है। अपने बड़े बूढ़ों बूढ़ों से चर्चा करके यह देखिए कि वह अब से बीस अथवा तीस वर्ष पूर्व के ताज की अवस्था के बारे में क्या कहते हैं, क्या कहते हैं। अपनी कतरन पुस्तिका के लिए ताजमहल का चित्र प्राप्त करने का क्या कीजिए, प्रयास कीजिए। मुझे फस फसलों वाला अध्याय याद आता है। मैं हैरान हूँ कि क्या अम्लीय वर्षा खेतों की मिट्टी तथा पौधों को भी प्रभावित करती है। जो अम्लीय वर्षा है, देखो निर्जीव वस्तुओं को तो प्रभावित करिए जैसे ताजमहल को किया, वैसे ये बोल रहा है कि जो आ, मिट्टी है तथा पौधों को भी क्या करती है, प्रभावित करती है क्या। देखते हैं हम पौधा कर प्रभाव। सूर्य की किरणें वायुमंडल से गुजरने के पश्चात पृथ्वी की सतह को गर्म करती है। पृथ्वी पर पड़ने वाली सूर्य के विकिरणों का कुछ भाग पृथ्वी अवशोषित कर लेती है। जो सूर्य से जो किरणें होती है ना, वायुमंडल से गुजरने के पश्चात पृथ्वी को क्या करती है, गर्म करती है, और पृथ्वी पर पड़ने वाली सूर्य के विकिरणों का कुछ भाग अवशोषित कर लेती है और कुछ भाग परावर्तित होकर वापस क्या हो जाता है, अंतरिक्ष में लौट जाता है। जो विकिरण आते हैं उसमें से कुछ भाग तो पृथ्वी अवशोषित कर लेती है और कुछ भाग वापस परावर्तित होकर अंतरिक्ष में लौट जाता है, और परावर्तित विकिरणों का कुछ भाग वायुमंडल में रुक जाता है, और जो भी विकिरणें परावर्तित हुई है ना, उसका कुछ भाग तो क्या रुक जाता है, वायुमंडल में रुक जाता है। ये रुका हुआ विकिरण पृथ्वी को और गर्म करता है। जो वायुमंडल में जो परावर्तित हुई विकिरण का जो कुछ भाग रुक जाता है ना, ये क्या करता है, पृथ्वी को और ज़्यादा गर्म करता है। यदि आपने किसी पौधाशाला या नर्सरी अथवा अन्य किसी स्थान पर पौधा घर को देखा है तो आप याद कीजिए, सूर्य की ऊष्मा पौधा घर में प्रवेश तो कर जाती है पर इससे बाहर नहीं निकल पाती। जो हम ये नर्सरी होती है जहाँ पर बहुत सारे पौधे होते हैं या जो पौधा घर होते हैं, तो यहाँ पर क्या होती है, सूर्य की किरणें ना ऊष्मा पौधा घर में प्रवेश तो कर जाती है पर इससे बाहर नहीं निकल पाती। यह रुकी हुई ऊष्मा पौधा घर को क्या करती है, गर्म करती है। अगर वहाँ पे ऊष्मा रुक गई और वो बाहर नहीं जा पा रही तो वो क्या करेगी, पौधा घर को क्या करती है, गर्म करती है। और वायुमंडल के आवरण द्वारा रोके गए विकिरण यही कार्य करते हैं। और वायुमंडल में भी सेम होता है कि जो विकिरण रुक जाते हैं वो भी क्या करते हैं, पृथ्वी को गर्म करते हैं। यही कारण है कि इसे पौधा घर प्रभाव कहते हैं। यही कारण है कि जो विकिरण परावर्तित हुई विकिरण रुक जाती है ना, उसको क्या कहते हैं, पौधा घर प्रभाव कहते हैं। इस प्रक्रम के बिना पृथ्वी पर जीवन संभव नहीं हो सकता। अब यह प्रक्रम जीवन के लिए खतरा बन गया है। इस प्रभाव के लिए हवा में CO2 की अधिकता उत्तरदायी है। ये जो पौधा घर प्रभाव है ये क्या है, खतरा है एक तरह से जीवन के लिए। इस प्रभाव के लिए हवा में CO2 की जो अधिक मात्रा है ना वही उत्तरदायी है। मतलब पौधा घर प्रभाव अगर क्यों हो रहा है, वो किसके कारण हो रहा है, वो सिर्फ हो रहा है तो CO2 की ज़्यादा मात्रा के कारण हो रहा है। परंतु वायुमंडल में CO2 की मात्रा कैसे बढ़ती है और इसका अधिक कैसे हो जाता है? आप जानते हैं कि CO2 वायु का एक घटक है। पौधों के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की भूमिका का भी आप अध्ययन कर चुके हैं। परंतु यदि वायु में CO2 की अधिकता हो तो ये प्रदूषक की भांति कार्य करती है। मतलब CO2 क्या है, हमने देखा था कि पौधे हैं CO2 को अपने अंदर लेते हैं, ठीक है, और हमें ऑक्सीजन देते हैं। इसके अलावा अगर ज़्यादा होगी CO2 तो पौधे ऐसा थोड़ी नहीं कि जितनी भी है सारी CO2 ले लेंगे एक साथ, नहीं, उन्हें जितनी चाहिए होगी उतनी ही तो लेंगे ना। तो जो ज़्यादा होगी वो क्या करेगी, प्रदूषक की भांति व्यवहार करेगी। क्या पहेली के प्रश्न का ज्ञात करने की सहायता कर सकते हैं? एक और तो मानवीय क्रियाकलापों के कारण अंतर CO2 वातावरण में मोचित हो जाती है तथा देखो मानवीय क्रियाकलापों के कारण नियन मतलब जो मानवीय जो क्रियाकलाप हम लोग जो क्रियाकलाप करते हैं उसके कारण भी क्या होती है, निरंतर जो वायु है ना, CO2 है ना वातावरण में क्या हो जाती है, मोचित हो रही है, मतलब बढ़ रही है। तथा तथा वन क्षेत्र भी क्या हो रहा है, घट रहा है। और पौधे प्रकाश संश्लेषण के लिए पौधों से CO2 का उपयोग करते हैं, उसके कारण वायु में CO2 की मात्रा कम हो जाती है। वन उन्मूलन के कारण वायु में CO2 की मात्रा क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। अब देखो कि अगर ज़्यादा CO2 हुआ तो क्या कर लेंगे, पौधे ले लेंगे, ठीक है ना, और फिर क्या रहेगी, कम मात्रा। अगर मान लो पौधे ही नहीं होंगे तो CO2 को कौन लेगा, तो क्योंकि CO2 की खपत करने वाले वृक्षों की संख्या क्या हो जाती है, घट जाती है। इस प्रकार मानवीय क्रियाकलाप मंडल में CO2 के संचय में क्या देते हैं, योगदान देते हैं। इसीलिए बोलते हैं पेड़ काटने नहीं चाहिए। पेड़ काटेंगे तो वो CO2 नहीं, वो CO2 कौन लेगा, CO2 नहीं, CO2 कोई नहीं, तो CO2 क्या कर जाएगी, यहाँ पे वातावरण में बढ़ जाएगी और क्या करेगी, प्रदूषक का कार्य कर देगी और इसे वायुमंडल में जाने देती है। और परिणाम स्वरूप वायुमंडल के औसत तापमान में निरंतर क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। जो औसत तापमान में जो निरंतर वृद्धि हो रही है उसको क्या कहते हैं, विश्व उन्नयन कहते हैं, ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, ठीक है।
मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड और जल वाष्प जैसी अन्य गैसें भी इस प्रभाव में योगदान होती है। इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा भी बहुत सारी गैसें जो ग्लोबल वार्मिंग में आ, योगदान करती है। मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड तथा जल वाष्प जैसी अन्य गैसें भी इस प्रभाव में योगदान करती है। सीओ टू की सीओ टू की भांति ही इन्हें क्या कहते हैं? पौधाघर गैसें कहते हैं। जो मीथेन हो गया, नाइट्रस ऑक्साइड हो गया तथा जल वाष्प, इनको भी क्या कहते हैं? सीओ टू की भांति क्या कहते हैं? पौधाघर गैस कहते हैं। विश्व उन्नयन विश्वव्यापी सरकारों के लिए विचारणीय विषय बन गया है। बहुत से देशों ने पौधाघर गैसों के उत्सर्जन में कमी करने के लिए एक अनुबंध किया है। संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के अंतर्गत क्योटो प्रोटोकॉल एक ऐसा ही अनुबंध है जिस पर बहुत से देश हस्ताक्षर कर चुके हैं। जो पौधाघर गैस है इसके उत्सर्जन में क्या हो, कमी हो, तो इसके लिए क्या किया गया है? संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन किया गया। इसके अंतर्गत कौन सा प्रोटोकॉल किया गया है? क्योटो प्रोटोकॉल किया गया है, ठीक है ना। बुजुर्ग को यह सुनकर आश्चर्य हो रहा है कि पृथ्वी के ताप में केवल 0.5 डिग्री सेंटीग्रेड जितनी कम वृद्धि के इतने गंभीर परिणाम हो सकते हैं कि मतलब ये आश्चर्य हो रहा है कि पृथ्वी के ताप में केवल 0.5 डिग्री सेंटीग्रेड जितनी कम वृद्धि हुई है कि इतने गंभीर परिणाम हो सकते हैं। पहली इसे यह बताती है कि अभी हाल ही में समाचार पत्रों में उसने पढ़ा था कि हिमालय के गंगोत्री हिम हिमनद विश्व उष्ण विश्व उन्नयन के कारण पिघलने प्रारंभ हो गए। अब देखो पृथ्वी पर जितनी ज़्यादा गर्मी होगी तो क्या हो जाएगी, जो बर्फ़ हो गई, जो बर्फीले जो एरिया होंगे वहाँ से क्या होगी, बर्फ़ होगी ना वो पिघलनी चालू हो जाएगी, पिघलनी चालू हो जाएगी तो क्या हो जाएगी, धीरे धीरे चीज़ें क्या होने लग जाएगी, जलमग्न होने होने लग जाएगी, ठीक है ना। अब क्या किया जा सकता है वायुमंडल को कम करने के लिए, हम क्या कर सकते हैं? प्रदूषण के विरुद्ध हमारी लड़ाई में सफलता की अनेक कथाएं हैं। उदाहरण के लिए कुछ वर्ष पूर्व दिल्ली सरकार ने सर्वाधिक पर जो दिल्ली सरकार में सर्वाधिक प्रदूषित नगर था, यहाँ पेट्रोल तथा डीजल से चलने वाले मोटर वाहनों से निकले धुएं के कारण दम घोटू श्वास रोधी वातावरण था और वाहनों को सीसा रहित पेट्रोल, सीएनजी जैसे अन्य ईंधनों द्वारा चलाए जाने का निर्णय लिया गया और इन उपायों द्वारा इन उपायों द्वारा शहरों की वायु अपेक्षाकृत। अब देखो ये है कि भाई इसमें ना जो ये वायु प्रदूषण को कम करने के लिए क्या कर सकते हैं, जैसे कुछ सालों पहले जो दिल्ली था वो सबसे ज़्यादा प्रदूषित नगर था संसार का, परंतु उसने क्या किया कि जो है ना ये पेट्रोल है डीजल उनकी जगह पे कौन सी चीज़ों का उपयोग करना चालू कर दिया, वाहनों के तौर वाहनों में शीशा रहित पेट्रोल, सीएनजी जैसे ईंधनों का उपयोग करना चालू कर दिया। यानी इन उपाय से शहरों की जो वायु है ना अपेक्षाकृत क्या हो गई, स्वच्छ हो गई।
अपेक्षाकृत स्वच्छ हो गई है। आप भी कुछ ऐसे उदाहरण जानते हैं जिनसे आपके क्षेत्र में वायु प्रदूषण को कम किया गया है। इन उदाहरणों के अपने मित्रों से चर्चा करिए। क्या आप विद्यालयों में बच्चों द्वारा चलाए गए अभियान पटाखों का बहिष्कार करिए के विषय में जानते हैं? इस अभियान ने दिवाली के दिन में वायु प्रदूषण के स्तर में काफ़ी अंतर ला दिया है। सरकार तथा अन्य एजेंसियों द्वारा विभिन्न स्थानों पर वायु की गुणवत्ता का नियमित मॉनिटरिंग किया जाता है। इन आंकड़ों का उपयोग कर हम अपने मित्रों तथा पड़ोसियों से वायु प्रदूषण के प्रति जागरूकता उत्पन्न कर सकते हैं। सरकार तथा जो बहुत सारी एजेंसियाँ है ना, तो विभिन्न स्थानों पर जो वायु की गुणवत्ता का ना नियमित क्या कर रही है, उसको माप रही है, उसको क्या करिए, मॉनिटर करिए। जितनी भी जो एजेंसियाँ है ना जो वायु की गुणवत्ता को क्या करिए, मॉनिटर करिए। और इन आंकड़ों का उपयोग कर हम अपने मित्रों तथा पड़ोसियों में वायु प्रदूषण के प्रति क्या कर सकते हैं, जागरूकता उत्पन्न कर सकते हैं। हम देखेंगे भाई ज़्यादा वायु प्रदूषण होगा तो हम क्या करेंगे, उसको कम करने के लिए कुछ ना कुछ उपाय करेंगे, और जिससे हमें वायु प्रदूषण के प्रति जागरूकता होगी कि भाई इतने दिनों में इतना वायु प्रदूषण हो गया नहीं हुआ, मतलब हमने इतना ज़्यादा कंट्रोल किया तो इससे क्या हो गया, वायु प्रदूषण में कमी आई नहीं आई, ठीक है ना। हमें अपनी ऊर्जा की आवश्यकता की पूर्ति के लिए जीवाश्म ईंधन के स्थान पर वैकल्पिक ईंधनों को अपनाना चाहिए। अब देखो हम लोग क्या, हमें क्या है कि भाई आवश्यकता की पूर्ति के लिए जीवाश्म ईंधन के स्थान पर हमें क्या करना चाहिए, वैकल्पिक ईंधनों को जैसे सीएनजी हो गया, एलपीजी हो गया, इनको अपनाना चाहिए। अपनाने की आवश्यकता ये वैकल्पिक ईंधन सौर ऊर्जा, जल ऊर्जा और पवन ऊर्जा भी हो सकती है। इसके अलावा वैकल्पिक ईंधन और कौन कौन से सकते हैं, जो सौर ऊर्जा, जल ऊर्जा और पवन ऊर्जा भी हो सकते हैं। हमारे थोड़े से योगदान से पर्यावरण की स्वच्छता में विशाल अंतर उत्पन्न हो सकता है। हम पेड़ वृक्ष लगा सकते हैं तथा तथा पड़ोस में लगे वृक्षों का पोषण कर सकते हैं। क्या आप वन महोत्सव के विषय में जानते हैं, जब जुलाई माह में प्रतिवर्ष लाखों वृक्ष रोपित किए जाते हैं। अब देखो वन महोत्सव, अब हमें क्या करना चाहिए, वायु प्रदूषण से निपटने के लिए सबसे बड़ा उपाय क्या है, हमें पेड़ों को लगाना चाहिए। जितने ज़्यादा पेड़ लगाएंगे तो पहले तो ग्रीन हाउस प्रभाव, जो पौधाघर प्रभाव है वो क्या होगा, कम होगा। दूसरा विश्व उन्नयन में क्या आएगी, कमी आएगी। तो हमें क्या लगाने चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाने चाहिए। तो वन महोत्सव को मनाना चाहिए हमें। बूझो तथा पहेली। एक बार ऐसे स्थान से गुजर गुजरे जहां कुछ लोग सूखी पत्तियां जला रहे थे। उन्हें खांसी आने लगी क्योंकि समस्त क्षेत्र धुआं से भरा था। पहेली ने सोचा कि जलाने से अच्छा विकल्प तो इन्हें कंपोस्ट पीट में डालना हो सकता है। आप क्या सोचते हैं, ठीक है ना। तो एक तरह से आ, हमें वायु प्रदूषण को कम करने के लिए ईंधन का भी ऐसा है कि भाई ऐसे ईंधन का उपयोग करना चाहिए कि जो वायु प्रदूषण ना करते हो। इसके अलावा हमें ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाने चाहिए। इसके अलावा जैसे ये सूखी पत्तियाँ हो गई या प्लास्टिक हो गया, इनको नहीं जलाना चाहिए। इससे क्या होती है, जहरीली गैसें उत्पन्न होती है, ये भी क्या करती है, वायु प्रदूषण का एक कारण है। ठीक है बच्चों, तो अगला टॉपिक रहेगा हमारा जल प्रदूषण, वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही। Thank you so much.